नमस्कार, मैं Suumant Kashyap, ASTRO-VASTU consultant, अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आपको लव अफेयर यानी प्रेम संबंध को किस प्रकार से देखेंगे इसके बारे में बताऊंगा। यह एक बर्थ डिटेल्स है। ये जातक मेरे पास पिछले साल अक्टूबर में आए थे। इनका प्रेम संबंध लगभग टूटने के कगार पर था। आइए देखते हैं क्यों ऐसी स्थिति आई। ये लग्न कुंडली है। लग्न कुंडली से भी समझा जा सकता है, लेकिन चूंकि KP आधारित मेरा वीडियो होता है और उससे समझना आसान होता है, इसलिए मैं सीधा आपको लग्न के पास ये मेनू है, यहाँ से हम आएंगे KP सेक्शन में। KP सेक्शन को खोलने के पश्चात हम बढ़ेंगे भाव संधि पर। पांचवा भाव प्रेम का होता है, लव अफेयर का होता है, और पांचवें भाव या किसी भी भाव का रिजल्ट उस भाव का सब लॉर्ड देता है। तो पांचवें का सब लॉर्ड बुध हो गया, यानी बुध बताएगा कि क्या इनके जीवन में प्रेम संबंध है। आइए देखते हैं बुध किन किन भावों के फल दे रहा है। बुध के फल को हम इस KP कुंडली से ही देखते हैं। बुध दूसरे, तीसरे और पांचवें भाव का फल दे रहा है। बुध दो, तीन और पाँच, अर्थात पांचवा भाव प्रेम का आ गया। तो हम कहेंगे कि प्रेम संबंध इनके भाग्य में है। दूसरा, अब प्रेम संबंध में समस्या क्यों आ रही है? तो जिस समय समस्या आ रही है, चूँकि इन्होंने मुझसे संपर्क किया, प्रेम संबंध इनका टूटने के कगार पर था, तो दशा का यहाँ महत्वपूर्ण भूमिका हो जाती है। आइए देखते हैं दशा कौन सी है। दशा अभी बुध की चल रही है 2027 तक। अंतर्दशा देखते हैं। पिछले साल अक्टूबर में मंगल की थी और इस साल 16 जून तक भी मंगल की ही थी। अभी राहु की चल रही है, यानी अक्टूबर में इनका प्रेम संबंध टूटने के कगार पर था। तो क्या रीजन था? KP से फिर हम आते हैं। बुध, इसमें आपने देखा दो, तीन और पाँच भाव के फल दे रहा है, बुध दे रहा है, यानी बुध तो बता रहा है कि प्रेम संबंध है। और अंतर्दशा स्वामी मंगल किसका फल दे रहा है? मंगल फल दे रहा है दो, सात, आठ, नौ और बारह का।
ये सबसे पहले सात आठ बारह को आप समझ लें तो सात आठ बारह काफ़ी ज़्यादा तनाव है, टेंशन है, गुस्सा है, यानी कहीं ना कहीं इनका रिश्ता गुस्से के कारण ख़त्म हुआ। दूसरा, जब पांचवें भाव से संबंध देखेंगे तो पांचवें भाव से संबंध यहाँ चार और आठ का बन रहा है, चार आठ दस का लिंक बन रहा है। मंगल की अंतर्दशा में आने वाले भाव का संबंध पांचवें से देखने पर चार आठ और दस का, जो चार और आठ पूरी तरह से निगेटिव है और दस न्यूट्रल होता है, अर्थात अंतर्दशा पूरी तरह से प्रेम संबंध टूटने को बता रहा है। इस स्थिति में KP की क्या भूमिका होती है? एक KP astrologer अपने क्लाइंट को यही बताता है कि आप कितना भी पैसे खर्च कर लो, ये स्थिति इस दशा में बदलने वाली नहीं है। अब 16 जून के बाद राहु आ चुका है और राहु पांचवें भाव में है, पांचवें के फल दे रहा है, तो इस स्थिति में आप कह सकते हैं कि राहु की अंतर्दशा में पैचअप हो जाए। लेकिन उस समय जब आए थे उस समय मेरा ये कहना, जो एक KP astrologer के हिसाब से मैं कहता कि किसी भी उपाय में आप कोई भी पैसे वेस्ट ना करें, रिश्ता आपका यह बचने वाला नहीं है। इस प्रकार से आप KP ज्योतिष के द्वारा सटीक फलादेश समस्याओं के आधार पर कर पाते हैं। बने रहिए, मिलते हैं कुछ और वीडियोस के साथ।